हेलो गाइस, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। और माफ़ी चाहूँगा कि वीडियो में लेट हो रहा है, जैसे कि आपको पता है कि आ, थोड़ी सी दिक्कतें चल रही थी चैनल के लिए, तो मैंने जो भी प्रॉब्लम था आपके साथ शेयर किया था। और पहले तो थैंक यू सबको कि ये बीच के टाइम में सबने सपोर्ट किया और सब लोग ऐसे स्टेबल रहे चैनल पे, तो उसके लिए सबका थैंक यू दिल से। और बात करेंगे हम इस वीडियो के बारे में, तो इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाला है t-spline को बेसिक हम कैसे सीखें। तो मैं इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ t-spline. तो बेसिकली बात यही है कि जो भी बबल्स वाले लेटर होते हैं या फिर जिसमें ऐसा कोई मॉडल है जिसके अंदर हम sweep one, sweep two, network curve या और भी कई टूल्स है जिसको यूज़ करके हम उस पर वर्क नहीं कर सकते, मतलब कि वो सब यूज़ करने पर भी वर्क नहीं होने वाला है, तब हमें जाना पड़ता है t-spline के अंदर। तो इस इस वीडियो बनाने का मकसद यही है कि अगर बेसिक t-spline सबको आता है तो आप सब लोग क्या कर पाओगे कि कोई भी टूल से अगर नहीं हो रहा है तो t-spline से तो आप आसानी से उस पीस को, मॉडल को बना सकते हो। जैसे कि बबल्स लेटर हो गया, एग्जांपल मैं दे रहा हूँ कि वैसे उसी टाइप से आप वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि और भी कई सारी सरफेसेस होती है जो आप दूसरे टूल से नहीं बना पाते, तो आप t-spline से आसानी से बना लोगे। उसके लिए बस आपको बेसिक t-spline सीखने की ज़रूरत है, जिसमें हम सीखेंगे कि आ, कुछ मेथड सीखेंगे कि एवरी टाइम हमें क्या-क्या ध्यान रखना है t-spline में वर्क करते टाइम। और रही बात t-spline इंस्टॉल की, तो इंस्टॉल कैसे करें, मैट्रिक्स 9 में t-spline को यूज़ कैसे करें, तो मैट्रिक्स 9 के अंदर t-spline इंक्लूड नहीं है, आपको अलग से इंस्टॉल करना होता है और करे आपको की कॉपी करनी होती है। तो वो सब चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता नहीं पाऊँगा वीडियो में, आप आई होप आप सब लोग समझ पा रहे होंगे। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपको वीडियो कहीं से भी ढूंढ के या यूट्यूब में सर्च करके या कुछ करके आपको मैट्रिक्स में ये पहले तो t-spline आपको इंस्टॉल कर लेना है, उसके बाद इस वीडियो को देखना है आपको। तो हम क्या करेंगे कि जब सबके पास t-spline है तो फिर आप ये वीडियो देख सकते हो अगर आपके पास है तो। फिर हम बेसिक t-spline सीखेंगे कि किस तरह से कितने टूल्स होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 टूल्स ही होते हैं जिसको हम यूज़ करके कुछ भी वर्क कर सकते हैं t-spline के अंदर। तो मैं बताने वाला हूँ बेसिक, स्टार्ट करेंगे हम बेसिक से। हो सकता है कि इन फ्यूचर में आपको एडवांस में भी सिखाऊँ कि किस तरह से आप मूर्ति का वो सब काम कैसे कर सकते हो t-spline के अंदर। वैसे ज़्यादातर काम तो जेड ब्रश के अंदर ही अच्छा होता है, लेकिन जेड ब्रश में अगर एक दिन का टाइम लगता है कोई वर्क बनाने को, तो आप अगर ठीक से सीख जाते हो t-spline तो मैट्रिक्स के अंदर आपको वो काम 2 दिन में बना सकते हो। तो हम बेसिक सीखने वाले हैं फ़िलहाल, लेकिन जैसे आप एडवांस भी सीखना चाहो तो आप सीख सकते हो। अगर वो आप सीख लेते हो तो आप फेस वर्क भी मैट्रिक्स के अंदर ही बना सकते हो। तो यही बात है कुल मिला के। तो हम इस वीडियो में देखने वाले t-spline को किस तरह से यूज़ करते हैं बेसिक।
तो वो सब चीज़ें हम देख लेते हैं। और वीडियो आपको कंटेंट अच्छे लग रहे हैं चैनल पे, वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिए।
ओके, तो जैसे ही मैट्रिक्स नाइन में आते हैं आपको पता ही हम जो नॉर्मली हम सेटिंग कर लेते हो आपको कर लेना है। तो देखो यहाँ पे कोई भी t-spline का यहाँ पे देख सकते हो आपका सरफेस सॉलिड ट्रांसफॉर्म सब डी, ये जो सब डी है आ, उसकी जगह पे यहाँ पे मैट्रिक्स एट के अंदर यहाँ पे t-spline आता था, लेकिन उसकी जगह पे अभी रिप्लेस होके सब डी यहाँ पे हो चुका है। तो ये काफ़ी हद तक t-spline जैसा ही है, लेकिन ये ठीक से वर्क नहीं करता है। मतलब कि इसमें बेसिकली बहुत सी दिक्कतें होती है इस सरफेस को ठीक से यूज़ करने में वो सब, इसलिए आप आ, इसको यूज़ ना ही कर तो अच्छा है। तो मैं भी कुछ सजेस्ट नहीं करता हूँ इसको यूज़ करने के लिए। तो t-spline, t-spline हम इसमें अलग से कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, देखो मैं आपको इंस्टॉल कैसे करते हो वो सब तो नहीं बता सकता हूँ, आई होप आप समझ सकते हो और उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो आपको कहीं से भी देख लेना या फिर आप मुझे Instagram पे या कहीं पे भी कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आपको कुछ अगर ज़्यादा है तो मैं आपको जैसे टाइम मिलेगा मैं आपको बता सकूँगा। तो देखो क्या करेंगे कि t-spline आप एक बार इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे t-spline के टूल्स लेने के लिए हमें यहाँ पे देखो ये फाइल व्यू अल्ट्रीज मिर्श्योर ये सब चीज़ें हैं, यहाँ पे कस्टम भी है। देखो आपको जाना है कस्टम में, जैसे कि मैंने देखो कुछ ही टूल्स है जो हम ज़्यादातर यूज़ करने वाले हैं t-spline में। तो जैसे कि जितने ज़्यादातर यूज़ होता है, जैसे कि ये ड्रॉ करने के लिए चाहिए, ये पॉइंट ऐड करने के लिए, माइनस करने के लिए, ये स्मूथ करने के लिए, ये पॉइंट को वेल्ड करने के लिए, मेटल देने के लिए, और ये कोई अलग से कोई पीस रखना है तो जल्दी से एक बॉक्स बना के उसको एडिट करके आप रख सकते हो। तो ये कुछ टूल्स है जो जल्दी जल्दी यूज़ होते हैं और इतने टूल्स में ही आप फेस वर्क पूरा बना सकते हो। तो देखो क्या करना है, यहाँ पे ये टूल्स लेने के लिए कस्टम के ऊपर आपको करना है राइट क्लिक। तो जैसे ही आप राइट क्लिक करोगे आप इस तरह से मेनू ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको देखो बहुत सब टूल्स यहाँ पे एक ही साथ आपको मिलेंगे। तो आपको इसके नीचे आना है इस तरह से, और जैसे यहाँ पे हरा पार्ट स्टार्ट हो जाए आप समझ लो कि वो t-spline स्टार्ट हो जाएगा वहाँ पे। देखो ये ये सब भी यहाँ पे ये t-spline के टूल्स है। तो आप चाहो तो यहाँ वीडियो से, मेरे वीडियो से यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या फिर इस तरह के आइकन आपको इसमें से ढूंढ के इस तरह से आपको यहाँ पे रखने हैं। उसके बाद आपको अपडेट पे क्लिक करके सेव पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे क्लोज कर लेना है। तो इसी तरह से जैसे यहाँ पे वैसे टूल्स आपको सेट हो जाएंगे। और t-spline का जो मेन मेनू होता है उसको ओपन करने के लिए जब आपका t-spline ठीक से इंस्टॉल हो चुका होगा तो वो आसानी से ओपन हो सकता है। उसको ओपन करने के लिए आपको प्रेस करना है कंट्रोल स्पेस इस तरह से, और वापस से उसको बंद करने के लिए वापस से वही यूज़ करना है कंट्रोल स्पेस, ठीक है। इस तरह से तो ओपन ऑन ऑफ़ आप कर सकते हो कंट्रोल स्पेस से। जैसे यहाँ पे t-spline हमारा ऑन हो चुका है यहाँ पे, तो इसको क्या करेंगे, ये जो गम्बोल है मैट्रिक्स का उसको बंद करेंगे हम, t-spline के गम्बोल को यहाँ पे यूज़ करेंगे ये वाला। ओके, तो यहाँ पे अभी देखो मैं आपको बेसिक एक चीज़ बताता हूँ, जैसे कि यहाँ पे ये ए बी सी डी है, आपको पता होगा कि इस तरह का एग्जैक्ट शेप और अच्छे से करने के लिए आप कोई भी और तरीके से नहीं कर सकते हो, या फिर टुकड़ों में करना पड़ेगा, या फिर थोड़ी मेहनत लगेगी और इतना फिनिशिंग भी नहीं आपको मिलेगा। तो क्या करेंगे, ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है। काफ़ी लोग ऐसा बोल सकते हैं या किसी को आता है तो सोच सकते हैं कि ये और तरीके से भी बन सकता है, तो आपको t-spline में बनाने की क्या ज़रूरत है। तो मैं आपको एक क्लियर करना चाहता हूँ कि मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ इसके ऊपर से, इसके ऊपर से आप समझ सकते हो कि अगर इस ये सरफेस इस तरह से इजी वे में बन सकती है t-spline के अंदर, तो फिर और सरफेस भी आप बना सकते हो। तो वो दिमाग आपको लगाना है थोड़ा सा। ओके, तो जैसे हम यहाँ पे एक इमेज को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे देखो ये इमेज ओपन करते हैं यहाँ पे पहले। तो मैं कोई साइज़ या कुछ फिक्स नहीं कर रहा हूँ फिलहाल। तो यहाँ पे क्या करते हैं कि ये को यहाँ पे थोड़े सेंटर में ले लेते हैं कुछ, मेरे हिसाब से अभी फ़िलहाल तो मैं कर रहा हूँ। और इसको थोड़ा नीचे की तरफ मूव करके इसको कर लेते हैं, यहाँ पे रेड लेयर में लॉक कर लेते हैं सरफेस को। ओके, तो ये ए को हम अभी फ़िलहाल ड्रॉ करते हैं। तो कैसे करेंगे, देखो ये t-spline ऑन करना है, यहाँ पे आपको लेना है एपेंड, इसका नाम है एपेंड। तो एपेंड का यूज़ करते हुए आपको सरफेस बनानी है। तो आपको मैं बेसिक बता देता हूँ इनसे क्या होता है। पहला स्टेप यही होता है कि एपेंड से आपको सरफेस लेनी है, और सबसे आसान तरीका यही है कि आपको सरफेस को अच्छे से पेस्ट करके रखना है, ठीक है। जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, जैसे मैं रखूँगा, जैसे मैंने F4 कर दिया, ठीक है। सेंटर होना काफ़ी ज़रूरी है, तो आपको क्या करना है, F4 से ही स्टार्ट करना है, फिर हम मूव करके उसको ठीक कर लेंगे। देखो यहाँ पे वन टू ये थ्री और इस तरह से मैंने यहाँ पे रखा F4। इसको एंटर दे दो और यहाँ पे क्या करना है, पॉइंट ओपन कर सकते हैं। देखो यहाँ से जब भी आप मैट्रिक्स 9 के अंदर ये t-spline अलग से इंक्लूड करके यूज करते हो तो आपको क्या करना है, ए पेन से एक सरफेस बनाना है। उसके बाद ये आप मतलब गांठ मार के रख लो, ये बात फिक्स है कि जब भी आप t-spline से कोई वर्क करो तो आपको जब भी ए पेन से एक ऐसी सरफेस बनाते हो तो आपको तुरंत पॉइंट ओपन करके ये जो बीच के पॉइंट है, जो ये सब पॉइंट, इसको आपको डिलीट करना है। ये पहले करना है, उसके बाद हम आगे और सरफेस लेके आगे का काम चालू करेंगे। लेकिन ये चीज़ आपको कंपलसरी एक बार करनी है। तो ये थोड़ी सी आप इसको दिक्कत भी कह सकते हो t-spline मैट्रिक्स अलग से, मैट्रिक्स के अंदर अलग से t-spline यूज़ करने का ये साइड इफेक्ट कह सकते हो, ये जो मैंने अभी किया। तो ये आपको एक ध्यान रखना है, ठीक है। अभी देखो इसमें अब थोड़ी सी नॉर्मल सी चीज़ें आपको बताता हूँ। जैसे ए पेन से हमने ये ऐसे एक कर्व लिया, ठीक है, ये मतलब एक सरफेस ड्रॉ किया। अब ये जो गम्बोल है इसमें आप देखो ये क्या होता है, ये तो नॉर्मली आपको पता ही है, इस मूव करने के लिए इस तरह से, इससे वही डायरेक्शन में मूव होगा जिस डायरेक्शन में वो एरो है। और अगर फ्री आपको मूव करना है अपने हिसाब से कहीं पे भी रखना है तो आपको इसको, ये जो सर्कल बना हुआ है इसको आपको यूज़ करना है। ओके, तो ये हो गया मूव करने के लिए, ये जो है ये हो गया रोटेट करने के लिए, ये जो है वन डी टू डी वो सब चीज़ें करने के लिए है। और सब आपको यूज़ करना है तो आ, इसमें इंक्लूड तो नहीं है फ़िलहाल, तो हमें ये सेपरेटली ये तीन चीज़ आप यूज़ कर सकते हो। अभी इस सरफेस के हमें पॉइंट देखने हैं, तो हमने जैसे पॉइंट ओपन करके रखा है यहाँ पे, तो पॉइंट दिख रहा है। जब हम एज सिलेक्ट करके रखेंगे यहाँ पे तो क्या होगा कि ये एज सिलेक्ट होगा। देखो इस तरह से जहाँ पे भी एजिस है वो सिलेक्ट होगी, और जब ये फेस पे यहाँ पे ये क्लिक करेंगे तो क्या होगा, सरफेस सिलेक्ट होगी। जैसे जितने भी टुकड़ों में बनी हुई है वो सब टुकड़ों में एक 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 टुकड़ा जो भी है वो सिलेक्ट होगा। और जब इस पे प्रेस करोगे तो पूरी t-spline की जितनी भी सरफेस है वो सब सिलेक्ट होगी। ओके, तो ये एक बेसिक चीज़ है, आपको ये ध्यान रखना है एडिट करते टाइम। तो अभी क्या कहते हैं, हम पॉइंट को ओपन रखते हैं यहाँ पे और इसको क्या कहते हैं, थोड़ा इस तरह से मूव करके यहाँ पे एडिट करते हैं। देखो अब आगे हमें और बनाना है तो हम किस तरह से करेंगे, यहाँ पे अभी इस तरह से आपको जोड़ते जाना है, इस तरह से, लाइक जैसे मैं अभी कर रहा हूँ, देखो ऐसे। तो वो ऐसे ही डायरेक्शन आपको देते जाना है। देखो यहाँ पे अभी क्या करूँगा मैं, देखो इस तरह से अभी ये राउंड हो गया, तो इसको क्या करना है, सब सिलेक्ट करना है इस तरह से पॉइंट, और यहाँ पे आपको जाना है इसमें टैग it smooth mode, तो आपको उस पर क्लिक करना है तो वो हो जाएगा वापस से इस तरह से हो जाएगा जैसे आप देख रहे हो स्क्रीन पे। और वापस से अगर आपको स्मूथ करना है तो वहीं पे क्लिक करना है, सब सिलेक्ट करके करना है, इसे बिना सिलेक्ट किए नहीं करना है। तो देखो इसी तरह से अभी हम स्मूथ नहीं करते हैं, पहले हम पूरा ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पे स्टार्ट कर दिया है ड्रॉ करना। हमेशा आपको चार पॉइंट रखने की ज़रूरत रहेगी, नीड है यहाँ पे चार पॉइंट हमेशा रखने। देखो फिर इसको आप अपने हिसाब से आप मूव कर सकते हो। अभी ये चीज़ क्या है कि यहाँ पे क्या होगा कि ये ज़्यादा हो जाएंगे यहाँ पे पॉइंट, तो हम क्या करेंगे, देखो दो पॉइंट को अगर वेल्ड करना है, मतलब ये दो पॉइंट को एक करना है, तो हम यहाँ पे इसका वेल्ड टूल्स का यूज़ करेंगे। इसको दो पॉइंट को सिलेक्ट करना है, जो भी दो पॉइंट आप एक करना चाहते हो, और उसको वेल्ड बटन पे यहाँ पे प्रेस करना है। तो देखो ये हो गया एक, यहाँ पे इसको हम कर लेते हैं सेंटर कुछ इस तरह से।
ओके, अभी हमें ये ए लेटर को आधा ही बनाना है, फिर आधा अपने आप यहाँ पे हम मिरर कर लेंगे, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पे पूरा थोड़ा ड्रॉ कर लेते हैं। देखो यहाँ पे पॉइंट कुछ इस तरह से रख दिया, ये हो गया। यहाँ पे डायरेक्शन आपको बनाने की कोशिश करनी है, यहाँ पे जितना भी आप स्टेट कर सकते हो, वन टू ये थ्री फोर, देखो कुछ इस तरह से। अभी यहाँ पे आपको कोशिश करती रहनी है कि जितना हो सके उतना यहाँ पे डिज़ाइन इमेज के हिसाब से आप चलो। थोड़ा सा यहाँ पे स्ट्रेट कर लेते हैं, ओके। देखो इस तरह से यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से ये थोड़ा सा डायरेक्शन चेंज होगा यहाँ पे, देखो ये कुछ इस तरह। फिर आप चाहो तो इसको मूव भी कर सकते हो अपने हिसाब से। तो ये एक बेसिक ट्रिक आपको मैं बता रहा हूँ कि किस तरह से आपको आ, ये ड्रॉ करना है। जैसे हम कर्व ड्रॉ करते हैं वैसे ही ये सरफेस से इस तरह से ड्रॉ होगा। देखो ये इस तरह से कुछ इस तरह से कर लेना है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, वन टू और ये यहाँ पे हम कुछ इस तरह से रख लेंगे यहाँ से, देखो ऐसे। और एक ध्यान रखना है, जब भी ये पॉइंट रेड हो जाते हैं, जैसे अभी सब पॉइंट यहाँ पे हमें ग्रीन दिख रहे हैं, राइट। अभी अगर कोई पॉइंट रेड हो जाता है उसका मतलब है वहाँ पे कोई दिक्कत है, या तो वो जॉइंट नहीं हुआ है या कुछ भी उस तरह से दिक्कत हुई है, तो वो भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखते जाना है, देखते जाना है, ओके। तो यहाँ पे हम ये पूरा ले लेते हैं। देखो यहाँ पे एक बीच में भी ऐड करना भूलना नहीं है, यहाँ पे दो लाइन चाहिए क्योंकि डोम करने के लिए यहाँ पे। और यहाँ पे एक इस तरह से टर्न ले लेते हैं, ये लिए हमने कुछ इस तरह से, और यहाँ पे भी इस तरह से ले लेते हैं, और ये आखिरी वाला इस तरह से करेंगे। देखो ये से कुछ ऐसे, ओके। जो देखो ये इस तरह से जब ड्रॉ हो जाए उसके बाद हम मिरर किस तरह से कर सकते हैं। देखो यहाँ पे अभी इमेज को हाइड करते हैं, ये पूरा सरफेस सिलेक्ट करते हैं, ये पूरी सरफेस। देखो यहाँ पे हमें क्या लिखना है, यहाँ पे सिमेट्री का यूज़ करना है यहाँ पे, ठीक है, टी, लेकिन हमें करना है टी एस सिमेट्री। देखो ये वाला ध्यान से देख लो, ये जो एक नॉर्मल सिमेट्री भी होता है और टी एस का मतलब है t-spline, t-spline सिमेट्री का यूज़ करना है। ये टूल आप देख लो, मतलब ये कमेंट देख लो आप, तो पूरा सरफेस सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको लिखना है टी एस सिमेट्री इस तरह से, और यहाँ पे आपको करना है ऐड, और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, एक्सियल कर लेंगे, ठीक है, और एफ फोर आपको प्रेस करना है, उसके बाद स्टेट इस तरह से रख लेना है। देखो जितनी जगह पे आपको ग्रीन लाइन दिख रही है उसका मतलब है वो सही है, और जहाँ पे भी ग्रीन नहीं दिख रही है वहाँ पे क्या हो रहा है कि वो पॉइंट ठीक से आ, मतलब आ, सेंटर से आगे चले गए। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, जब ये हम कर लेते हैं उसके बाद पॉइंट को ओपन करना है और इसको दो दो पॉइंट को यहाँ पे वेल्ड कर लेना है। देखो ये, ये पूरी लाइन यहाँ पे हो गई, ठीक है, कलर में देखो इस तरह से। देखो ये अभी दिक्कत है लेकिन इसको हम करेंगे तो ये सोल्व हो जाएगा। इसको भी वेल्ड कर लो, इसको भी वेल्ड कर लो। देखो ये पूरी स्ट्रेट लाइन यहाँ पे वेल्ड हो चुकी है। अभी आप ये साइड पे मतलब लेफ्ट साइड पे आप कुछ भी एडिट करोगे तो राइट साइड पे अपने आप वहाँ पे होने वाला है। तो इस तरह से इतनी चीज़ होने के बाद आपको डिस्प्ले को थोड़ी देर बंद रखना है। और ये जो प्लेन सरफेस है देखो इस तरह से, ये जो प्लेन सरफेस है इसको कॉपी, कॉपी करके पेस्ट करना है ताकि वहाँ पे दो सरफेस हो जाए। और कहीं पे भी नीचे लेयर में या ऊपर के लेयर में कहीं पे भी आपको सेव करके रख लेना है, ताकि क्या हो कि इसमें कोई भी दिक्कत होती है तो उसको डिलीट करके हम वापस से पुरानी सरफेस लेके उस पर एडिट कर सके, तो वापस से आपको इस तरह से ड्रॉ ना करना पड़े। तो ये एक चीज़ है, ये एक मेथड है, इस तरह से एक मतलब आपको चलना है लेवल से। तो इतनी चीज़ होने के बाद अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो आ, आपको थोड़ा बॉर्डर जो भी ठीक करना है वो आप वो कर सकते हो। देखो यहाँ पे भी एक दिक्कत है, ये वाली जो सरफेस है ये दिक्कत वाली सरफेस है, यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ है कुछ। तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिस्प्ले को ऑन करके पॉइंट ओपन करके देखो ये जो है ये यहाँ पे अंदर चला गया है ज़्यादा, देखो इस तरह से। तो यहाँ पे अभी देखो ये टूल्स यूज़ करेंगे सिंगल सरफेस का, ये सरफेस को हम डिलीट कर लेते हैं। यहाँ पे फिर से हम एक सरफेस लेते हैं तो यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, देखो वन टू थ्री फोर, लेकिन ये इसी तरह से रिएक्ट कर रहा है। तो अभी हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि आ, यहाँ पे वन टू थ्री फोर इस तरह से रखना है और यहाँ पे पॉइंट ओपन करके इसको हमें कर लेना है वेल्ड यहाँ पे।
तो ये वेल्ड कर लेंगे। वेल्ड नहीं हो रहा है क्योंकि पहले इस पॉइंट को वेल्ड करना होगा, तीन पॉइंट एक साथ वेल्ड नहीं हो सकते। पहले ये दो को यहाँ पे वेल्ड करेंगे, उसके बाद इस दो को वेल्ड करेंगे यहाँ पे। हो गया, देखो इस तरह से ऐसे। ओके, तो इतनी चीज़ कर लेने के बाद जैसे आप देख रहे हो कि काफ़ी अच्छे से ये सब चीज़ें हो चुकी है। अभी हमें क्या करना है कि जो भी बीच के पॉइंट है, देखो ये जितने भी आपको इसको हम ऐड कर लेते हैं इमेज को, जितने ये बीच के पॉइंट से अराउंड बॉर्डर को छोड़ के जितने भी पॉइंट है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और उसको आपको क्या करना है, फ्रंट के अंदर आपको इस तरह से थोड़ा सा मूव कर लेना है। अभी के लिए थोड़ा सा करना है, देखो थोड़ा सा इस तरह से लुक आपको देखने को मिलेगा जब आप ये चीज़ कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे लेना है एजिस वाला ऑप्शन और फ्रंट में ये जो एजिस है यहाँ पे पूरी अराउंड एजिस ही आनी चाहिए। आपको ध्यान रखना है कि पूरा अराउंड जो एज होती है वही एज सिलेक्ट होनी चाहिए, बीच में कोई भी एज आपको सिलेक्ट नहीं करनी है। ये चीज़ हो जाने के बाद आपको क्या करना है, अल्टर को प्रेस करके रखना है और याद रहे कि आप मैट्रिक्स का ये मैट्रिक्स का गिम्बल नहीं यूज़ करना है आपको, आपको ये t-spline वाला यहाँ पे यूज़ करना है, ट्रांसलेट वाला जो ये टूल्स है उसको यूज़ करना है। फिर आपको अल्टर प्रेस करके रखना है और ये डायरेक्शन में आपको नीचे लेना है, देखो इस तरह से। तो आप देखोगे कि यहाँ पे एक अलग से लेयर ऐड हो चुका है, देखो ये इस तरह से एक अलग से लेयर ऐड हो चुका है। अब हम क्या करते हैं कि ये पूरा सिलेक्ट करके इसको हम यहाँ पे स्मूथ करते हैं यहाँ पे, देखो इस तरह से, देखो ओके। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि काफ़ी अच्छे से यहाँ पे बबल लेटर यहाँ पे बन चुका है। अभी भी आप इसमें एडिट कर सकते हो, अभी भी का मतलब आप सरफेस में भी इसको एडिट कर सकते हो और जब आप इसको मेटल दे देते हो उसके बाद भी आप पॉइंट से इसको एडिट कर सकते हो। तो इन्हीं से आप आइडिया लगा सकते हो कि t-spline से आप फेस वर्क किस तरह से बना सकते हो। तो देखो हम क्या करेंगे यहाँ पे, ये ये वाला जो पूरी लाइन है ये वाली, इसको हम और डाउन करेंगे कुछ ऐसे, ताकि ऊपर के ऊपर का लेयर और बबल लगे। और इसको और अच्छे से करने के लिए हम क्या करेंगे, इस सबको यहाँ पे स्मूथ ये जो किया हमने उसको थोड़ी देर हटा देते। देखो ये साइड का जो है इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऐसे अपर ले लेंगे इस तरह से कुछ ऐसे। और भी थोड़े से टूल्स है जो मैं आपको यहाँ पे सिखा रहा हूँ। देखो इसको पहले तो आपको ऐसे बॉर्डर के नज़दीक ले लेना है, पूरा बॉर्डर के ऊपर नहीं, लेकिन जितना इस तरह से थोड़ा थोड़ा नज़दीक ले लेना है। देखो ऐसे, ओके, इस तरह से वही डायरेक्शन में आपको इस तरह से जाना है थोड़ा सा। देखो इसको ऊपर ले लो, इसको अंदर की तरफ कुछ ऐसे।
इसको इस तरह से मूव कर लो, ओके। और यहाँ पे क्या करेंगे, ये सिंगल ही है यहाँ पे, तो इसको भी ऊपर की तरफ कोई भी एक साइड पे मूव कर लो, ठीक है। ये चीज़ होने के बाद इसको हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा यहाँ पे पॉइंट नहीं है, तो अभी फ़िलहाल इसको साइड पे रखते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आगे करना है। तो देखो यहाँ पे अभी हमें बीच में एक पॉइंट चाहिए, तो बीच में पॉइंट ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो ये वाला टूल्स हमें यूज़ करना है इसको, और यहाँ पे पॉइंट को आपको ऑन रखना है, ये पॉइंट को ऑन रखना है। देखो ये स्नैप, स्नैप के अंदर ये पॉइंट ऑन रखना है, यहाँ पे ये इंसर्ट पॉइंट सिंपल, इसको आपको यूज़ करना है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, बीच में इस तरह से यहाँ पे रखेंगे, जहाँ पे भी आप देख रहे हो कि लाइन बन रही है वहाँ पे वो क्या होगा कि पॉइंट को ऐड होगा, वहाँ पे पॉइंट को ऐड करेंगे। देखो लेकिन आपको एक चीज़ करनी है कि ये जो भी डायरेक्शन में आप लेते हो उसको पूरा करना है। देखो इसको राइट क्लिक कर लेना है, तो बीच में एक लाइन यहाँ पे आप देख रहे हो कि ऐड हो चुकी है। तो उसी तरह से हम इस तरह पे यहाँ पे भी लाइन एक ऐड करेंगे इस तरह से, लेकिन यहाँ पे हाफ तक ही करना है क्योंकि दूसरी तरफ वो अपने आप हो जाएंगी। देखो इस तरह से, ओके। अभी हमें वापस से पॉइंट ऑन करना है, इसको बंद कर लो, पॉइंट को, स्नैप को बंद कर लो। इसको देखो यहाँ पे अब क्या करेंगे, जिस तरह से है वैसे ही आपको एडिट करना है। अब ये बीच में जितने भी न्यू पॉइंट यहाँ पे ऐड हुए हैं, ये वाले जो भी ऐड किए हमने, उसको हम क्या करेंगे, अभी इसको ऊपर की तरफ मूव करना है। देखो इसको, इसको छोड़ देते हैं, इसको ऊपर की तरफ मूव करना है, लाइक इस तरह से कुछ ऐसे। जब ये चीज़ होगी तो आप देखोगे, देखो इसको भी क्या करना है, स्मूथ करना है कुछ इस तरह से, जैसे कि ग्रेजुएशन में नीचे होता हो, ये ऊपर थोड़ा सा डाउन और थोड़ा और डाउन, उस तरह से आपको ये रखना है। देखो इसको हम कर लेते हैं डाउन यहाँ पे, इसको थोड़ा और अप करते हैं यहाँ पे, और इसको भी यहाँ पे अप ले लेते हैं कुछ इस तरह से। ओके देखो तो ये थोड़ा सा आपको शेप को मैनेज करते हुए चलना है आगे, इसको थोड़ा अप लेते हैं। ओके ये चीज़ हो गई। अभी हम क्या करेंगे, वापस से पूरे पॉइंट को सिलेक्ट करके यहाँ पे, यहाँ पे हम कर लेंगे स्मूथ। अब आप देखो कि कितना अच्छे से ये आ, आ, मतलब लग रहा है, अच्छे से उभर के आया है। अब साइड पे जो आपको ठीक करना है तो आप इस तरह से एडिट कर सकते हो, कुछ ऐसे बॉर्डर को आपको ठीक करने के लिए। देखो इस तरह से। और यहाँ पे भी आप देख रहे हो कि शेप ठीक नहीं हुआ है अभी, तो यहाँ पे भी हम कुछ ऐसे एडिट कर सकते हैं। देखो ये इस तरह से थोड़ा सा एडिट करना है आपको, लाइक कुछ ऐसे। ओके, ये देखो अभी अच्छे से लग रहा है, इसको थोड़ा अंदर लेते। ओके, तो इसी तरह से ये काफ़ी इजी ट्रिक है और आपको मैं अभी दिखाता हूँ, मैंने आपको कितना चीज़ यहाँ पे बताया कि पॉइंट किस तरह से लेना है, बेसिक चीज़ें जो भी है इसको किस तरह से यूज़ करते हैं, पॉइंट्स कैसे ओपन करेंगे, एजिस को। देखो यहाँ पे अभी भी सिंगल सिंगल सरफेस यूज़ करनी है, जैसे कि ये वाली हो गई, ये वाली हो गई। अभी यहाँ पे आपको आगे बढ़ना है तो यहाँ पे क्या कर सकते हो, अल्टर को प्रेस करके रखना है, उसको अप लेना है। देखो इस तरह से, देखो यहाँ पे किस तरह से सरफेस बन रहा है, ठीक है। इसका और भी एडवांस में हम वो आगे के वीडियो में देखेंगे, लेकिन अभी मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि इसको मेटल किस तरह से दे सकते हैं हम। तो यहाँ पे पूरी सरफेस सिलेक्ट करनी है इस तरह से, और हमें जाना है यहाँ पे इस थिकनेस के टूल्स में, ये वाला थिकनेस, और इसमें कोई माइनस करना है या फिर मेजरमेंट डाल देना है, ऐसा कुछ नहीं है, माइनस करके डालना। जो भी डायरेक्शन में आपको मेटल देना है, जैसे ऊपर देना है या अंदर देना है, तो उसी डायरेक्शन में आपको देख रहे हो ये मेटल को रखना है। जैसे मैंने यहाँ पे अंदर रखा है और अभी मैं यहाँ पे मेजरमेंट डाल दूंगा, जैसे कि मैं वन एम एम डाल रहा हूँ यहाँ पे, वन लिख के आपको एंटर कर लेना है। देखो ये इस तरह से पूरा यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अभी भी आप इसमें पॉइंट ओपन कर सकते हो और अभी भी इसको आप जितना एडिट करना चाहो वो सब एडिट भी कर सकते हो। देखो इस तरह, तो काफ़ी इजी टूल है ये सब कुछ। तो इस तरह से आप t-spline के अंदर काफ़ी अच्छे से सब कुछ बना सकते हो, ठीक है। तो अभी तक ये वीडियो में बेसिक में मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा, आपको प्रैक्टिस करनी है इसके ऊपर, और भी हम आगे के वीडियो बनाएंगे जिस देखो इसी तरह से आप को प्रैक्टिस करनी है, जो भी नए सीख रहे हैं वो B C D E F इस तरह से अलग-अलग लेटर बना सकते हैं, तो काफ़ी अच्छे से मतलब आप कर सकते हो। तो अभी के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। आगे के वीडियो में हम और भी आ, अच्छे से टूल्स सीखेंगे और, और भी थोड़ा सा इनसे नेक्स्ट लेवल थोड़ा सा सीखेंगे t-spline. तो ठीक है, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। मैं मिलता हूँ ऐसे ही किसी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।